उत्तर प्रदेश के लोकसभा चुनाव की सियासी जंग जिस फॉर्मूले से AkhileshYadav ने जीती थी, अब उसी तर्ज पर विधानसभा उपचुनाव लड़ने का दांव भी चला है। सपा ने एक तरफ अपने उम्मीदवारों के जरिए पीडीए यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक का दांव चला है, तो दूसरी तरफ पुराने बसपाइयों पर भरोसा भी जताया है। सपा के 6 में से 3 प्रत्याशी बसपा के बैकग्राउंड वाले हैं, जिनके जरिए उपचुनाव जीतने की बिसात बिछाई गई है। AkhileshYadav की अगर आप बात करें तो 2024 के लोकसभा चुनाव में नई SocialEngineering के जरिए बीजेपी को मात देने में वो सफल रहे। इसके लिए उन्होंने काशीराम की प्रयोगशाला से निकले नेताओं पर दाव खेलकर न सिर्फ गैर यादव ओबीसी समाज को बल्कि बसपा के दलित वोट बैंक को भी जोड़ा था। देखिए, सपा के 37 सांसदों में से 17 सांसद ऐसे हैं जिनका कभी न कभी ताल्लुक बसपा के साथ रहा है। वे बसपा के टिकट पर विधायक रहे या फिर सांसद रह चुके हैं। यही वजह है कि AkhileshYadav ने उपचुनाव में पुराने बसपा नेताओं पर भरोसा जताया है। यूपी की 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव में से सपा ने 6 सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। सपा ने करहल सीट से तेज प्रताप यादव, मिल्कीपुर से अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत प्रसाद, मंझवा से पूर्व सांसद रमेश बिंद की बेटी डॉक्टर ज्योति बिंद, फूलपुर से मुस्तबा सिद्दीकी, सीसामऊ से पूर्व विधायक इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी और कटेरी से लालजी वर्मा की पत्नी शोभावती वर्मा को प्रत्याशी बनाया। मीरापुर, कुंदरकी, खैर और गाजियाबाद सीट पर सपा ने अपना कैंडिडेट घोषित ही नहीं किया है। सपा के 6 में से 3 उम्मीदवारों का बैकग्राउंड किसी न किसी रूप में बसपा का रहा है। कटेरी सीट से सपा ने शोभावती वर्मा को प्रत्याशी बनाया है। कुछ इस तरह से इसे समझना पड़ेगा, जो लोकसभा सांसद लालजी वर्मा की पत्नी है। देखिए, लालजी वर्मा सपा में पहले बसपा में रहे, मायावती के करीबी नेता माने जाते थे। लालजी वर्मा ने लोकदल से अपनी राजनीतिक पारी का आगाज किया, लेकिन 1996 में उन्होंने बसपा का दामन थाम लिया था। इसके बाद 26 साल तक वो बसपा में ही रहे। मायावती सरकार में मंत्री से लेकर बसपा के विपक्ष रहते हुए नेता प्रतिपक्ष जैसे अहम पदों पर भी रहे हैं। 2022 के चुनाव से पहले उन्होंने बसपा का दामन छोड़ दिया और सपा की साइकिल पर सवार हो गए। कटहरी से पहले सपा के टिकट पर विधायक बने और उसके बाद सांसद चुने गए। अब उनकी पत्नी शोभावती वर्मा को सपा ने कटहरी सीट से प्रत्याशी बनाया है। ऐसे ही मिर्जापुर की मझवा विधानसभा सीट से सपा ने पूर्व सांसद रमेश बिंद की बेटी डॉक्टर ज्योति बिंद को प्रत्याशी बनाया। रमेश बिंद ने अपना राजनीतिक सफर बसपा से शुरू किया था। 2002 की बात है जब पहली बार बसपा के टिकट पर वो विधायक चुने गए थे। इसके बाद 2007 और 2012 में बसपा प्रत्याशी के तौर पर रमेश बिंद विधायक बनने में कामयाब भी रहे।
2014 में उन्होंने मिर्जापुर लोकसभा सीट से बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन जीत नहीं पाए। अब इसके बाद 2019 में बसपा छोड़कर बीजेपी का उन्होंने दामन थाम लिया और भदोही से सांसद बने। 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी छोड़ सपा में शामिल हो गए और मिर्जापुर से चुनाव लड़े, लेकिन जीत नहीं पाए। अब सपा ने मझवा सीट पर उनकी बेटी को प्रत्याशी बनाया है। काशीराम की प्रयोगशाला से निकले रमेश बिंद हार्डकोर दलित ओबीसी की राजनीति करते रहे हैं। इसी जातीय समीकरण के सहारे लगातार 3 बार विधायक रहे। अब उनकी बेटी ज्योति बिंद को सपा ने मैदान में उतार दिया है। मंझवा सीट पर मल्लाह वोटर बड़ी संख्या में और सपा ने उनकी बेटी को उतारकर दलित और मल्लाह समीकरण बनाने का दाव चला है। सपा ने फूलपुर विधानसभा सीट से पूर्व विधायक मुस्तफा सिद्दीकी को प्रत्याशी बनाया। मुस्तफा का सियासी सफर ग्राम प्रधान से शुरू हुआ, लेकिन सियासी बुलंदी बसपा में रहते हुए मिली है। बसपा के टिकट पर पहली बार मुस्तफा सिद्दीकी की 2002 में सोराव से विधायक चुने गए। इसके बाद 2007 में सोराव सीट से दोबारा विधायक बने। 2012 में बसपा टिकट पर प्रतापपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा, लेकिन हार गए। अब इसके बाद 2017 में प्रतापपुर से विधानसभा सीट से बसपा के टिकट पर लड़कर जीतने में कामयाब रहे, लेकिन 2022 के चुनाव से पहले सपा का दामन थाम लिया। सपा ने उन्हें प्रतापपुर के बजाय फूलपुर से प्रत्याशी बना दिया, लेकिन बीजेपी प्रत्याशी प्रवीण पटेल से वो हार गए। यानी ये कहा जा सकता है कि जितने भी ये जो उपचुनाव को लेकर टिकट कहीं ना कहीं प्रत्याशी बनाने का दाव चला है सपा ने, ये वही सवारी है जिन्होंने हाथी पर कहीं ना कहीं खूब सवारी की और अब साइकिल की सवारी करने के लिए पूरी तरह से बेताब हैं। देखिए, फूलपुर विधानसभा सीट पर सपा 2012 में जीती थी, तब सईद अहमद विधायक चुने गए थे। इसके बाद 2017, 2022 में बीजेपी के टिकट पर प्रवीण पटेल जीते थे। प्रवीण पटेल 2024 में फूलपुर से सांसद बने, जिसके अब उपचुनाव हो रहे हैं। सपा सीट हर हाल में जीतना चाहती है, जिसके लिए मुस्तफा सिद्दीकी पर दाव खेला गया है ताकि मुस्लिम, यादव, दलित समीकरण के सहारे जीत दर्ज की जा सके।